हर तीन घंटे में एक महिला का शाररिक उत्पीडन उत्तर पदेश में हो रहा है और उत्तर पदेश की सरकार और केंदर की सरकार और ये डबल एंजन की सरकार इस बात का संग्याद नहीं ले रही है मनिपट की जो घटना हुई है SIR यह कोई मामोली घटना नहीं है यह बहुत ही समवेदन शील घटना है और SIR सरकार का रवेइया बहुत ही समवेदन बीन रहा है इस नामलेको लेके इस पूरे काझ़ की SIR निन्दा पूरे विश्मधा है हुई है और हम भारत वासियों का सर श्रह से जुखा है सर इस खटना तो देगा जहाँ पे महलाओ को नंगा किया गया उनका रेप किया गया सर कौन जिम्मेदार है सर इसका और यह कोई एक ऐसा वाक्य नहीं था ऐसे जैसे सुप्रिया सूरे जी ने खाँ एसे लगबग 4,000 FIs इस तरह की रेजिस्टर होई हैं सर सो हम सरकार के सजानना चाहते हैं सरकार से कितनों पर आक्शन हुआ है कितनी गरफतारिया हुई हैं सर अदेश्या विज्टर हैं सर लगबग 60,000 लोग displaced हुए हैं वो अपने ख़ड में रह रहे हैं 14,000 चिल्रेन अदिस्प्लेश सर इन दिस्टर आ अबल तो जो तो स्कूल्स सर देया मोर दन 150 डेट्स सर तो इस बाजबा की नेतिक और आजनेतिक जिम्मेदारी नहीं है अध्यक्ष मौदे बड़े मच्छा रहे हैं वई अविश्वास प्रस्ताव में आपने मुझे बोलने का मौका दिया जो सयुक्त विपक्ष द्वारा लाया गया है अध्यक्ष मौदे मैं आपको बहुत धन्यवाद देती हूँ सत्ता अपक्ष के लोग कह रहे थे करनी चाहिए जो महलाओं के साथ जगन्य अपराद हो रहे हैं गुजरात की चर्चा करनी चाहिए च्छतिसगर की चर्चा करनी चाहिए तो मद्द प्रदेश की भी चर्चा होनी चाहिए उत्तर प्रदेश की भी जरूर चर्चा होनी चाहिए क्योंकि आकड़े बताते हैं NCRB के कि हर रोज हर तीन घंटे में एक महिला का शाररिक उत्पीडन उत्तर पदेश में हो रहा है और उत्तर पदेश की सरकार और केंद्र की सरकार और डबल इंजन की सरकार इस बात का संग्यान नहीं ले रही है Sir, Manipur की जो घटना हुई है Sir, यह कोई मामुली घटना नहीं है यह बहुती समवेदन शील घटना है और Sir, सरकार का रविया बहुती समवेदन हीन रहा है इस मामले को लेकर Sir, यह सरकार अहंकार में डूबी वी सरकार है द्रब, मद और दम में डूबी वी सरकार है Sir It was a complete violation of human rights, destruction of human rights, and using women as instrument for appropriating violence is simply unacceptable in the constitutional democracy, sir. Very good point. अपर में जो विज्वल्स आए जहां पर महलाओ को नंगा किया गया, उनका रेप किया गया, सर्कॉन जमेदार है सर्कॉर और यह कोई एक ऐसा वाक्य नहीं था, ऐसे जैसे सुप्रिया सूले जी ने खाए, ऐसे लगबख चार हजार एफाइज इस तरह की रेजिस्टर होई ह है सर्कॉर के सजानना चाहते हैं सर्कार से कितनों पर आक्षन हुआ है, कितनी गरिफ्टारिया हुई है सर्कॉर लगबख साथ हजार लोग डिस्प्लेस हुए हैं, वह अपने घर में नहीं रह रहे हैं, 14,000 चिल्रें आप दिस्प्लेस सर्कॉर इंडिस्ट आप अब तो इ इस वडूवर रही हैं, सर्कॉर इंडिस्प्लेस की अचाहते हैं, युक्त की सब्सक्राइब टॉप्लेस प्रज़ों की वह अचाहते था, कि वह इस वाइलंस को रोखने का काम करें, Sir it is a bordering state हमारी full army वहाँ पे deployed रहती है Assam Rifles वहाँ पे है Sir Border Security Force है Sir अगर government चाहती वहाँ की तो within two days Sir यह control में लाय जा सकता था violence लेकिन सरकार की intention was not right और Sir आज भी सरकार deception mode पे ही है Sir Honorable Prime Minister said हमेशे उनने कहा है कि वासुदेव कुटम कम पूर्वा विश्व मेरा परिवार है Sir सो क्या मनिपूर हमारा परिवार नहीं है Sir क्या हमारे देश का अंग नहीं है Sir तो यह step motherly treatment मनिपूर को क्यों दिया जा रहा है Sir Sir BJP कि जो नीती है Sir वो नफरत की राजनीती करते है Sir वो वोट की राजनीती करते है Sir और BJP पूरी तरह से इसके लिए जिम्मेदार है Sir Sir I would request you Sir internal security is at risk not only in Manipur Sir but also in Mizoram, Tripura, South Assam Sir and Haryana Sir as we see the elections are coming by the deteriorating law and order condition and the sense of security is deteriorating among the people of this country Sir so the external security of the country and the integrity of our borders is also at the risk Sir Gaurav Ji ने कहा कि क्या बात भी प्रदानमंत्री के वीच में और चाइना के प्रदानमंत्री के वीच में Sir we want कि जो चाइना के साथ unresolved issue है regarding the borders of the country दो साल से Sir Sir इस पे खुले तौर पे सदन पे बात होनी चाहिए and Sir मौजूदा सरकार इंफिल्टरेशन में बात करती है कि माइगरेंस आ गए है Sir Sir but the government can always work on the इंफिल्टरेशन by controlling the borders Sir यह सरकार बॉर्डर से कंट्रोल क्यों नहीं कर रही है क्यों इंफिल्टरेशन होने दे रही है Sir Sir आज की तारीक में महंगाई सबसे बड़ा बुद्दा है आप जंता का Sir जहां समाजवादी पाटी ने हमेशा कहा कि रोटी कपड़ा सस्ती हो दवा पढ़ाई मुफ्त हो Sir आज की डेट में Sir जो मिडल क्लास है जो गरीब तपका है Sir सब परिशान है चाहे वो स्कूल की फीस हो चाहे वो मेडिकल बिल्स हो चाहे वो रेंड्स हो चाहे वो हाउजिंग हो चाहे वो लाइड प्राइज़ हो चाहे वो पेट्रोल डीजल और केरोसीन के दाम हो चाहे वो बिजली हो Sir Sir उत्तर परदेश में electricity के दाम लगातार बढ़ रहे हैं और साथ में there is no increase in production और बिजली भी मुआया नहीं करा पा रही है या सरकार सर फार्मर्स हमारे किसानों की जो स्थिती है आज के भारत में सर फार्मर्स are having the worst time ever in the independent इंडिया सर आप तीन कानून लेके आए काले कानून नजाने कितने किसानों ने अपनी जान गवाई पुदान मंत्री जी ने कहा था कि वो minimum support price मुहिया कराएगी हमारे फार्मर्स को which has not yet materialized सर अर्टिविशल scarcity create की जाती है लेकिन इसका जो मुनाफ़ा होता है सर वो हमारे किसान भाईयों को नहीं मिल रहा है तो ये किसान भाईयों को जो मुनाफ़ा नहीं मिल रहा है मुनाफ़ा जाता कहां पे है सर इतनी महंगाई हो गई है कि सर महलाओं को बहुत दिक्कत हो रही है वो nutrition के angle से सर कोई थाली जैसे की सुप्रिया सुले जी ने कहा था कि आज की डेट में एक थाली की कीमत लगबख 500 रुपे से भी जादा है सर अगर वो चाहती है कि दाल, डोटी, सबजी, पनीर उसकी थाली में हो तो महला नहीं कर पा रही हैं सर Sir, BJP is destroying the administrative and financial federalism esposed by the framers of the constitution. Sir, they are destroying the institution right from EC, ED, CBI to others. Sir, they are using them as tool to harass the people of the country, sir. And sir, the government of India की minister ने तो यहाँ खड़े थी वो और उने सीथे ठेटन किया कि आपके घर भी ED भेज देंगे. Sir, this is a new law in our democracy. Sir, there has been regular unemployment in the country. Sir, बेरोजगारी से युवा परेशान है आज की तारीक में. Sir, अगनीवी जैसी योजना हैं, जब यह सरकार लेके आती हैं, जिसमें कोई clarity नहीं है, आप हमारे नौजवानों को वर्दी तो पनाएंगे, लेकिन चार साल बाद आप उनकी वर्दी उतारने का भी काम करेंगे. So, as per the Rajasabha question reply, almost 1.2… Sir, as per the Rajasabha question reply, almost 1.26 lakh positions are vacant in Uttar Pradesh of teachers for classes 1 to 8 in the government schools. Similar situation is there in UP police, in the hospitals, in nurses, in ITIs, in PHCs, in home guards, in universities and much more, sir. Sir, all the government of India schemes have failed and collapsed, sir. Be it skill India, make in India, digital India, Swajh Bharat Abiyan. Sir, Lakhno आके देखिएगा, क्या Swajh Bharat Abiyan है, sir. Sir, Banaras को क्योटो बनाने की बात कही गई थी, sir. Sir, सारे जूटे वादे थे. Sir, BJP people indulge in the politics of divide, hate and rule. लोगों में विभाजन करके आप साशन करना चाहते हैं. Sir, the condition of the OPCs, the SCs, the STs, women and minorities is threatened every day by this government, sir. They feel as if they are the second class citizen, sir. Sir, you gave him so much of time, sir. I have a request, sir. It is proportionate time. Sir, sir. ये अनुपात में होता है. Please. No, no. Please. ये समय का जो अबंटन है, अनुपात में होता है. Please. Sir, the position of OPCs, SCs, women and minorities is threatened every day in this government. They feel as if they are the second class citizens. Police has become a tool of harassment, sir. Sir, a family in Uttar Pradesh was burnt alive by the UP police. In Kaanpur, Dihad, sir. Sir, I would request you and आप request करेंगे प्राइमिन साब को कि वो आएं. Sir, बहुत ही सदन में लोग बहुत काम हैं. Thank you. आएंगे. Sir, I would like to thank you for giving me an opportunity to speak here. Sir, tomorrow, sir, आप आप कम्प्रीट कीजिए. Okay, okay. Sir, 1942 में, sir, 8 August के दिन ही क्विट इंडिया मूव्मेंट की साफना हुई थी, sir. Sir, आज भी 8 August है. And, sir, मैं कहना चाहूंगी BJP के लोगों से की stop dividing our country, stop dividing India. Sir, इनी वर्स से I would like to thank you. Sir, श्रीपना की मिश्रजी. नमस्कार, मैं हूँ एहमर. अगर आप कोई वीडियो पसंद आया, तो लाइक करें, शेयर करें, और हाँ, सस्क्राइब करना न भूलें. धन्यवाद.